नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप अपने Mobile के अंदर का जो alarm है, जो कुछ भी आपने alarm सेट किया होगा उसको आप कैसे बंद कर सकते हो प्रॉपरली। मतलब कई बार ऐसा हो जाता है कि हम, हमारा जो alarm है वो प्रॉपरली बंद नहीं होता है, उसकी वजह से हर रोज़ वो हमारा alarm बजता रहता है, बजता रहता है और हम काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हो जाते हैं। तो इस प्रॉब्लम से दोस्तों आपको बताने वाला हूँ इसका सोल्यूशन। और आज के इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम बताने वाले कि आप अपने Mobile के अंदर का जो alarm है जिसको आपको नहीं रखना है उसको आप कैसे बंद कर सकते हो प्रॉपरली, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना है कि हमारे Mobile के अंदर क्लॉक नाम से एक एप्लीकेशन देखने को मिल सकता है। अगर आपके Mobile के अंदर थोड़ा अलग है, हो सकता है आपके Mobile के अंदर alarm नाम से आ जाए या क्लॉक नाम से आ जाए, जहाँ पर आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा घड़ी, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जहाँ पर जाकर के आप alarm सेट करते हो वहाँ पर आपको क्लिक करके उस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो इसके अंदर आने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देख सकते हो alarm नाम से यहाँ पर ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना और यहाँ पर आपके सामने जो कुछ भी alarm आपने सेट किए होंगे वो सारे alarm यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो छः बजे का मेरा alarm है और उसको यहाँ पर मैंने ऑन करके रख। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे कि स्क्रीन के ऊपर ये बटन देख सकते हो, उसको ओपन मतलब उसके ऊपर टच करने के बाद यहाँ पर इसको आपको बंद करना है। दोस्तों बंद करने के लिए उसके ऊपर टच करने के बाद आपके नीचे की साइड में यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। एक है टर्न ऑफ फॉर टुमारो, मतलब कल के लिए अगर आपको सिर्फ इसको बंद करना है, परसों फिर से एक बार बजेगा, कल के लिए अगर आपको इसको बंद करना है तो यहाँ पर फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है टर्न ऑफ फॉर टुमारो, इसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हो। अगर दोस्तों इसको प्रॉपरली बंद करना है, मतलब पूरे कभी भी ये alarm नहीं बजना चाहिए ऐसा अगर आपको करना है तो यहाँ पर आप do not repeat any more, मतलब इसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हो, तो हमारा alarm है प्रॉपरली बंद हो जाएगा, फिर से कभी भी हमारा ये इस टाइम का alarm नहीं बजेगा। और दोस्तों अगर आपको इसको डिलीट कर देना है तो यहाँ पर एडिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जो ऊपर की साइड में यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर की साइड में जो एडिट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको जो भी alarm delete करना है उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं दोनों को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। दोनों को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आप देख सकते हो डिलीट वाला एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर फिर से एक बार डिलीट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर डिलीट के ऊपर क्लिक कर दोगे, यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो।
तो आपको।
दोस्तों जो भी करना है, अगर आपको बंद करना है तो वहाँ पर आप डायरेक्टली सिर्फ उसको बंद कर सकते हो, अगर आपको डिलीट करना है तो डिलीट भी आप कर सकते हो। तो दोस्तों इसी तरह से आपको अपने जो Mobile का alarm होता है उसको आपको बंद करना होता है। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो वीडियो के लिए Like Share Subscribe कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you so much for watching this video.